Hello friends, welcome to my channel Ratan Baisa ki Rasoi. तो आज हम हमारी रसोई में ऑल टाइम बच्चे बूढ़े सबकी favourite two in one chocolate की रेसिपी लेके आए हैं, जो मात्र तीन से चार मिनट में बनके रेडी हो जाएगी। तो नए साल की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ। ये साल मंगलमय हो आपका। और अगर वीडियो अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल बटन दबा के सब्सक्राइब करके बेल प्रेस ज़रूर करें। तो chocolate बनाने के लिए मैंने यहाँ पे डार्क कंपाउंड लिया है और ये जेली ली है। इसकी जगह पे आप टूटी फ्रूटी या कुछ भी ले सकते हैं। तो इस टाइप की जो फॉलेरो के चॉकलेट्स आती हैं, सॉफ्ट सॉफ्ट वो ली है। तो अब हम लेंगे एक बाउल और बाउल के अंदर हम इस डार्क कंपाउंड को तोड़ के डाल देंगे। ये 400 ग्राम आता है और एटी फाइव रुपीज़ का ही आता है। बहुत ही कम प्राइस में बहुत सारी chocolate आपकी घर पे बन के रेडी हो जाएगी। तो इस तरह से हम तोड़ के ले लेंगे। जितनी आपको यूज़ करनी है उतनी आप यूज़ कर सकते हैं। बाकी की बची हुई चॉकलेट्स को जो है आप स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हैं। तो इस तरह से हम तोड़ के इसे डबल बॉयलर की सहायता से मेल्ट करेंगे, जिससे कि हमारा टाइम और गैस दोनों की बचत हो जाएगी। तो ये हमने तोड़ के रेडी कर दी है, आप देख पा रहे हैं। अब हमने गैस पे पहले ही गर्म पानी का पतीला रख दिया था, तो ये पानी जो है अच्छे से उबल चुका है। तो अब हम इसके ऊपर इस बाउल को सेट कर देंगे और गैस की फ्लेम को हम लो मीडियम कर देंगे। इसे हम बीच-बीच में स्पून चलाते रहेंगे, जिससे कि ये बिल्कुल मेल्ट हो जाए अच्छी तरह से। तो आप देख पा रहे हैं, थोड़ी देर के बाद मैंने स्पून चलाया तो इस तरह से मेल्ट हो चुकी हैं। तो इसे हमें पूरी फ्री फ्लोइंग कंसिस्टेंसी तक इसे मेल्ट करना है। तो ये देखिए, ये मेल्ट हो चुकी हैं। तो अब हम ये इस टाइप के मोल्ड ले लेंगे। ये मोल्ड भी जो है बहुत ही कम दाम में मिल जाएंगे आपको मार्केट में। तो अब हमें क्या करना है, इन मोल्ड के अंदर थोड़े-थोड़े इस मेल्टेड chocolate को डालना है। इन्हें पूरा नहीं भरना है। अगर आप सिर्फ chocolate ही बनाना चाहते हैं, यानी कि यही बनाना चाहते हैं, तो इसे आप पूरा भर के फ्रिज में रख सकते हैं। मैं टू इन वन बना रही हूँ, इसके लिए हम इसके अंदर थोड़ा-थोड़ा ये मेल्टेड chocolate डाल देंगे और इसे कोट कर देंगे। तो हम स्पून की सहायता से इन्हें सारे मोल्ड को हम इस तरह से कोट कर देंगे। तो ये मैंने कोट कर दिया है, आप देख पा रहे हैं। अब हम इसे फ्रिज में तीन मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे, जब तक हम दूसरा मोल्ड भी तैयार कर देंगे। तो ये देखिए मेरे बच्चों की क्रिएटिविटी, इसमें डाल दिया है। तो तीन मिनट हो चुके हैं। जो हमने पहले मोल्ड रखा था वो chocolate हमारी सेट हो चुकी है। अब हम इसके अंदर ये फॉलेरो वाली chocolate डाल देंगे। आप टूटी फ्रूटी, ड्राई फ्रूट्स, आपकी मनपसंद हो जो कोई भी आप इसके अंदर फील करना चाहते हैं वो ले सकते हैं।
तो अब हम इसे इस तरह से डाल देंगे। आप चाहे तो इन चॉकलेट्स को जो है दो भाग में डिवाइड करके भी आप इसके अंदर रख सकते हैं। अगर आपकी चॉकलेट जो है थोड़ी सी थिक हो चुकी है तो वापस आप डबल बॉयलर की सहायता से उसे मेल्ट कर दीजिए। अब हम इसके ऊपर इन जेली को जो है हम कवर कर देंगे। तो इस तरह से हम वापस मोल्ड को भर देंगे अच्छे से। कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। बहुत ही कम टाइम, कम दाम में आपकी चॉकलेट घर पे बन के रेडी हो जाएगी। इस न्यू ईयर पे आप किसी को भी गिफ्ट दे सकते हैं। तो इस तरह से टैप कर देंगे और इसे हम फ्रिज में सेट होने के लिए रख देंगे। ये सेट हो रहा है जब तक हम दूसरे वाले मोल्ड में भी सेम प्रोसीजर से ये चॉकलेट डाल के ऊपर मेल्टेड चॉकलेट डाल देंगे। दो से तीन मिनट के अंदर जो है सेट हो जाती हैं। तो ये देखिए, ये हमारी चॉकलेट जो है तीन मिनट में सेट हो चुकी हैं। अब हम इसे उल्टा करके इससे अनमोल्ड कर देंगे। बहुत ही आसान से निकल जाएगी। थोड़ा सा पीछे से प्रेस कीजिए आप। ये देखिए, तो ये हमारी चॉकलेट जो है बन के रेडी हो चुकी है। तो इसे आप एक एयर टाइट डब्बे में डाल के स्टोर कर सकते हैं फ्रिज में। अब हम आपको कट करके बताते हैं। तो ये देखिए किस तरह से बीच में जेली आपको दिख रही है। मेरा वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिए फ्रेंड्स, अगर अच्छा लगे, और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले फ्रेंड्स। तो ये देखिए, ये हमारी टू इन वन चॉकलेट बन के रेडी हो चुकी हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।